नमस्कार दोस्तों, आज हम कथन के कथन एवं तर्क के लगभग दस क्वेश्चन देखेंगे जो लगभग परीक्षाओं में पूछा जाता है। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि ऑप्शन में दिया रहता है, तर्क एक ठोस है, तर्क दो ठोस है, यदि या तो पहला या तो दूसरा ठोस है और ना तो पहला ना ही दूसरा ठोस है, और ई अगर पहला और दूसरा दोनों ठोस हैं तो आप ई लगाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों दूसरे क्वेश्चन से स्टार्ट है क्योंकि पहला क्वेश्चन नहीं आ रहा था। नहीं आने का मतलब है कि जैसे कि जब पीडीएफ बना रहे थे कि एक क्वेश्चन दूसरे पन्ने में था, एक क्वेश्चन दूसरे पन्ने में उसका आंसर था। चलिए शुरू करते हैं। कथन दिया गया है, क्या सभी प्रस्नातक पाठ्यक्रम कोर्स में शिक्षण शुल्क काफ़ी बढ़ोतरी कर देनी चाहिए? अब तर्क दे रहा है, हाँ बढ़ोतरी कर देनी चाहिए, जो प्रस्नातक पाठ्यक्रम है उसमें शुल्क की बढ़ोतरी कर देनी चाहिए। लेकिन तर्क दे रहा है यह छात्रों में कुछ गंभीरता का बोध पैदा करेगा, उनकी गुणवत्ता बढ़ाएगी। क्या ऐसा हो सकता है कि किसी कॉलेज की फीस में वृद्धि कर देने से उसकी शिक्षा में गुणवत्ता बढ़ेगी? बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। गलत हो गया पहला। दूसरा देखिए, नहीं शुल्क नहीं बढ़ानी चाहिए। इसका दूसरा तर्क है, पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम के जो कोर्स हैं शिक्षण, उसका शुल्क में बढ़ोतरी नहीं करनी चाहिए, दूसरा तर्क है। क्या तर्क दे रहा है? यह प्रतिभाशाली गरीब छात्रों को प्रस्नातक कोर्स से दूर रहने को बाध्य करेगा। सही बात है कि क्योंकि जो गरीब बच्चे हैं वो फीस पे नहीं कर पाएंगे और वो एडमिशन नहीं ले पाएंगे, इससे वो पोस्ट ग्रेजुएट नहीं कर पाएंगे, इससे बाहर हो जाएंगे। ये बिल्कुल तर्क सही है। आप समझ रहे हैं ना कि पहले में दिया है कि मतलब कि शुल्क बढ़ोतरी करने से मतलब गंभीरता पैदा होगी और गुणवत्ता बढ़ेगी। ऐसी कोई बात नहीं है, शुल्क बढ़ोतरी करने से गंभीरता और गुणवत्ता बढ़ती है। शिक्षा में अच्छी आ, अच्छा करने से उसकी गुणवत्ता बढ़ती है और शुल्क ज़्यादा हो जाएगी तो पोस्ट ग्रेजुएट अन्य छात्र नहीं कर पाएंगे जो गरीब हैं। अगला देखिए दिया हुआ है, क्या भारत की बहुराष्ट्रीय कंपनियों को अनुमति देनी चाहिए कि वह समुद्र के विस्तृत आर्थिक क्षेत्र को स्रोत का अन्वेषण करें? हाँ, दे देनी चाहिए, सही बात है। भारत की ऐसी खोजों के लिए पर्याप्त तकनीकी और वित्तीय स्रोत नहीं है। और दूसरा देखिए, नहीं, यह राष्ट्रीय संप्रभुता संपन्न दर्जे को खतरे में डाल देगा।
ये तो बिल्कुल गलत है क्योंकि ऐसी मतलब कंपनी को अगर हम दे रहे हैं खोज करने के लिए, ये थोड़ी है कि किसी राष्ट्र की संप्रभुता पर या भारत के संप्रभुता पर वो खतरा डाल सकती है। नहीं, पहला तर्क सही है, दूसरा गलत है। कथन चौथा देखिए, क्या निजी कंपनियों को भारत में यात्री रेलगाड़ी चलाने की अनुमति देनी चाहिए? हाँ, मतलब पहला तर्क कह रहा हाँ दे देनी चाहिए। अब तर्क दे रहा है हाँ भारतीय रेलवे की सेवा की गुणवत्ता बेहतर बनाएगा, सही बात है। उसे कड़ी कंपटीशन का सामना करना पड़ेगा, सही बात है कि मतलब अगर प्राइवेट रेलवे जैसे हो रहा है तो आप देखिए कि उसमें सुविधाएँ भी ज़्यादा मिल रही हैं और टाइम टू टाइम रेल का आवागमन भी हो रहा है, इससे कि कंपटीशन ज़्यादा रहता है। ये तो बिल्कुल तर्क सही है। दूसरा देखिए, दूसरा तर्क दिया है कि नहीं, प्राइवेट नहीं करनी चाहिए, निजी कंपनियाँ गैर मुनाफे वाले क्षेत्रों में प्रचलन के लिए राजी नहीं हो सकती हैं। ये कोई बात नहीं है। अगर हम प्राइवेट कर रहे हैं तो क्योंकि रेलवे एक लाभप्रद क्षेत्र है, वो गैर मुनाफे वाले से क्या मतलब यात्री गाड़ी है, चाहे जहाँ चलाएंगे लगभग उनको मुनाफा होगा, इसलिए एक तर्क सही नहीं है, वही पहला तर्क सही है। तर्क कथन पांचवा देखिए, क्या भारत में स्कूली शिक्षा मुफ्त कर दी जानी चाहिए? हाँ, यह साक्षरता बढ़ाने का एकमात्र एकमात्र तरीका है। यह एक रिगिड टर्म है, मतलब कि यह एक समझ लीजिए कि पहचानने का एक तरीका है कि खाली एकमात्र यही तरीका है कि अगर शिक्षा मुफ्त कर दी जाए तो मतलब साक्षरता बढ़ जाएगी। ऐसी कोई बात नहीं है कि खाली मुफ्त शिक्षा से ही साक्षरता बढ़ेगी, इसलिए पहला तर्क गलत है। और दूसरा तर्क देखिए, यह एक्सचेकर पर बोझ बढ़ाएगा जो पहले से भारी है। सही बात है कि भारत सरकार के ऊपर वैसे भी बोझ है, अगर मतलब भारत की सभी स्कूली शिक्षा को मुफ्त कर दी जाएगी तो और ज़्यादा बोझ हो जाएगी। यह तर्क बिल्कुल प्रबल है। अगला देखिए, अगला तर्क देखिए, एक कथन दिया गया है, क्या भारत में नए विश्वविद्यालय स्थापित किए जाने चाहिए? अब तर्क दे रहा है नहीं, विश्वविद्यालय नहीं स्थापित किए जाने चाहिए। अब क्यों नहीं स्थापित किए जाने चाहिए? तो ये तर्क दे रहा है हमने अभी तक साक्षरता का लक्ष्य हासिल नहीं किया है। इससे क्या लेना देना है, साक्षरता का हासिल नहीं किया है, ये तो गलत हो गया। नहीं, विश्वविद्यालय नहीं स्थापित किए जाने चाहिए, हमें बेरोजगार परंतु उच्च शिक्षित लोगों की समस्या का सामना करना पड़ेगा।
ये कोई बात नहीं, अगर नए विश्वविद्यालय स्थापित होंगे उसमें नए शिक्षकों की नियुक्ति होगी और नए अन्य कर्मचारियों की नियुक्ति होगी, लोग शिक्षित होंगे, स्वयं रोजगार खोलेंगे। इससे क्या होगा, बेरोजगारी भी दूर होगी और शिक्षित भी हो होंगे लोग। ये दोनों तर्क प्रबल नहीं है दोस्तों। हमारे कहने का मतलब समझ गए होंगे ना। अगर कोई विश्वविद्यालय खोला जाता है उसमें कुछ कर्मचारियों की नियुक्ति होती है, इससे रोजगार बढ़ेगा और जो शिक्षित होते हैं वो स्वयं अपना रोजगार खोल सकते हैं। अगला देखिए कथन, क्या भारत में वर्तमान बड़े राज्यों में से कुछ और राज्य बना देने चाहिए? अब तर्क दे रहा है हाँ, इससे प्रशासनिक सुविधा हो जाएगी। हाँ सही बात है, जब बड़े राज्यों में और छोटे राज्यों में आप देखिए कि अगर कोई बहुत बड़ा राज्य है, अगर उसको काट कर एक छोटा राज्य बना दिया जाए तो इससे प्रशासनिक सुविधा काफ़ी अच्छी हो जाती है। अब दूसरा तर्क देखिए, नहीं नहीं बड़े वर्तमान राज्यों को कुछ और राज्य बना लेना चाहिए, ये तर्क कह रहा है नहीं। यह राष्ट्रीय एकात्मकता के लिए खतरा होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अब अभी अगर आप एकात्मकता की बात करेंगे तो तेलंगाना नया राज्य बना, उत्तराखंड बना, झारखंड बना, छत्तीसगढ़ बना, ऐसी कोई दिक्कत हुई राष्ट्रीय प्रति? कोई दिक्कत नहीं हुई, इसलिए यह तर्क गलत है। पहला तर्क प्रबल है। और कथन देखिए, क्या सभी सरकारी स्वामित्व वाले शिक्षा संस्थानों को निजी संस्थानों को सौंप देना चाहिए? यह कथन है। अब तर्क दे रहा है हाँ दे देने चाहिए, इन संस्थाओं के शिक्षा स्तर में सुधार होगा। मतलब कि जो प्राइवेट स्कूल हैं आप देखे होंगे कि लगभग उसमें शिक्षा व्यवस्था अच्छी होती है और सुविधा भी अच्छी मिलती है, इसलिए यह तर्क सही है। और तर्क दूसरा, हाँ इन संस्थानों शिक्षा स्तर गिरेगा, ये तो बिल्कुल गलत है। शिक्षा स्तर गिरेगा नहीं बल्कि बढ़ता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर दस, क्या भारत की वर्तमान शिक्षा व्यवस्था टर्मिनल जो परीक्षाएँ होती है टर्मिनल बिल्कुल समाप्त कर देनी चाहिए? बिल्कुल समाप्त कर देनी चाहिए, कोई बात हुई? कथन है देखिए, नहीं समाप्त नहीं करनी चाहिए, पहला तर्क। यह सभी छात्रों का एक पैमाने पर नापने का एक तरीका है। सही बात है कि मतलब कि जो अर्धवार्षिकी तिमाही परीक्षा होती है, टर्मिनल परीक्षा, इससे कि छात्रों का मतलब मापन किया जा सकता है कि कितना बच्चों ने सीखा है, तो इससे पता चल जाएगा कि कहाँ कमियाँ हैं, उन्हें कैसे दूर किया जाए। ये ये तर्क प्रबल है। अब दूसरा तर्क देखिए, हाँ समाप्त कर देनी चाहिए। इनका कहना है कि हाँ समाप्त कर देनी चाहिए, ये अपनी उपादेयता पूरी तरह से खो चुके हैं, मतलब टर्मिनल परीक्षा से कोई मतलब ही नहीं है।
ये तो गलत है, क्योंकि टर्मिनल परीक्षा से ही हम किसी बच्चे के हर तीसरे महीने छः महीने में जो परीक्षाएं होती हैं, इससे हम उनका मतलब कि आकलन कर सकते हैं कि कहाँ तक सीखे हैं। अगर नहीं सीखे हैं, कुछ गलतियाँ हो रही हैं तो उसको फिर से सुधारा जा सकता है। अगर मतलब पूरी तरह से समाप्त कर दिया जाए तो ये कोई बात ही नहीं हुई। अब ये समझ गए होंगे। अगला देखते हैं, यह लास्ट है दोस्तों। क्या भारतीय सेना की स्त्रियों के को मोर्चे पर तैनात किया जाना चाहिए? कथन है और तर्क है नहीं। स्त्री कैडेट वहाँ की आक्रामक परिस्थितियों को झेल नहीं पाएगी, ये कोई बात नहीं। आज के समय में देखिए फाइटर विमान उड़ा रही हैं और बॉर्डर पर जाके लड़ाई कर रही हैं, ये कोई प्रबल तर्क नहीं है। पहला तो प्रबल तर्क नहीं है। दूसरा देखिए, हाँ मतलब हाँ, भारतीय सेना को स्त्रियों को मोर्चे पर तैनात किया जाना चाहिए, ये बिल्कुल सही कह रहा है। हाँ, तर्क दे रहा है कि स्त्री पुरुष के बीच कोई अंतर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। मतलब चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो, आज के समय वर्तमान समय में आप देखेंगे पुरुष से ज़्यादा महिलाओं की भागीदारी बढ़ रही है, चाहे अग्निवीर हो या फाइटर विमान उड़ाने में हो या किसी युद्ध में हो, महिलाएं बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं। इसलिए दूसरा कथन, दूसरा तर्क बिल्कुल प्रबल है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह दस क्वेश्चन आपको बेहद पसंद आया होगा और समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो कमेंट करिएगा, अगर कोई क्वेश्चन में दिक्कत हो तभी कमेंट करिएगा। अगर कहेंगे तो और हम मतलब कि इसका प्रैक्टिस सेट करा देंगे, जो भी डिसीजन मेकिंग हो गया, स्टेटमेंट एंड आर्गूमेंट का जो ये अभी कराया कथन एवं तर्क का, और क्वेश्चन करा देंगे, जिससे कि आपका मतलब कि इतना सही हो जाए कि इसमें एक भी क्वेश्चन गलत ना हो इससे। अब जैसा हो आप लोग कमेंट करिएगा कि और क्वेश्चन कराना है कि नहीं कराना है, आपके कमेंट के ऊपर निर्धारित करेगा, तभी हम कराएंगे, नहीं तो नहीं कराएंगे, ठीक है। और दोस्तों अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना।